नमस्ते दोस्तों स्वागत है आपका इंडिया के स्ट्रॉंगेस्ट यूटूब चैनल SKD All In One पे गाईज अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें बैल आइकन को प्रेस करके All के बटन पे क्लिक कर दें जिससे कि आप जो स्ट्रॉंगेस्ट यूटूब चैनल है उसकी अपडेट को मिस्स ना कर पाएं फरस्ट अवाल थैंक्यू सो वेरी मच्च फॉर इस काइंड अफ लोव और सपोर्ट गाईज आज फिर से आप लोगों के लिए बहुत जबरजस्त अपडेट लेकर के आया हूँ नीमच से अजय श्रीवास्तव जी को आप अलरड़ी जानते हैं जो कि सहडोल कजिनोंने जो भी मैटर है वो सारा उन्होंने वापस ले लिया था रादेशाम जी से बातचीत होने के बाद बिग सल्यूट टू अजय श्रीवास्तव जी तो आज अजय श्रीवास्तव जी ने ही कुछ अपडेट दी है और उन्होंने कुछ की पॉइंट्स रखे हैं मिल करके रहें एक जुट रहें फैबरोरी का मन्त बहुत क्रूशियल है हमारे लिए इसी मन्त में हमारे को अल्मोस्ट अल्मोस्ट सारी चीज़ें फाइनल अपडेट मिल जाएगा राइट अब मैं ज्यादा ना बोलूँ गाईज उन्ही की जुबानी सुनते हैं अजय श्रीवास्तव सरकी की किस तरीके से उन्होंने सारी चीज़ें यहाँ पे एक लॉजिक के साथ बताई हुई ह मित्रों कई सारे संदेश और कई सारे पोस्ट मेरे पास आ रहे हैं कि यह क्या विवाद है विवाद में उन लोगों का हाथ है जो नहीं चाहते कि किसी भी प्रकार से यह कंपनी पुनर सुन्चाली थो आप सबको पता है सैडोल प्रकरण पहला प्रकरण था जो की आपसी लजामंदी से समाप्त कराये गया हाँ इसके पूर कई सारे लोग इसमें समलित अवश्यो रहे थे वो सारे लोग भी समलित हुए जिनका नाम पूर्वत सबसे बड़े विरोधुये को रूप में कहा जा रहा था चुकि जिल लोगों ने कंपनी संचालित रहने के दौरान हजारों गलतिया की हैं धोके बाजी की हैं करोडों रूपए का गवन किया है अब उन्हें सेडोल प्रक्रण के समाथ होते ही ये डर सताने लगा कि कहीं ऐसा नहों कि सभी डिस्ट्रिबूटर एक साथ मिलकर अधरनी रादे शामजी को जिल से बाहर निकालने कंपनी पुने संचालित हो और उनके दौरा की गई कार गुरुजारियों को उजागर किया जा सके चुकि पूर्व में मेरे दौरा निरंतर विरोत किया जा रहा था इसलिए एक साधार तरीका था कि सबसे जादा बदनाम उस वेक्ति को करो जो पहला समझाओता किया है ताकि अन्य जगह न हो इसलिए गुमरा करके एक संदेज बनवाया गया कि आर्थिक लेंदेन हुआ है यदि यह करना ही होता तो कंपनी उस धन रासी को माननी न्याले में जमा करती और इस समझाओते को किया जा सकता था फिर श्रे की बात आई जो कोर कमिट्टी वनी कि उसमें किसका नाम समलित होगा जिल लोगों का नाम समलित नहीं हुआ उन्होंने अपना रोज दिखाया और लेफ्ट हुए ताकि लोग उनको यह कहें कि नहीं आप वापस आईए मनाने पटाने का दौर चलेगा और फिर उ सड़ियंत कारी है जो गुम्रा किये फिर उन्हें कि आर्थिक लिंदेन की आरोप लगा दो क्योंकि पैसा सबसे बड़ी कमजोरी है लोग बहुत जल्दी विश्वास कर लेंगे हां ऐसा ही हुआ होगा इसलिए आर्थिक आरोप लगा दिये गए तो अन्य जग है जो समझोता होने की गुझाइस नजर आ रहे थी वो गुझाइस नहीं नजर आईगी जो कंपनी पुना संचालित होने का मार्ग बन रहा था वह नहीं बन पाएगा और जो अपराद ऐसे सड़िंद कारियों ने क कंपनी संचालन के दौरान किया है वह उजागर नहीं हो पाएंगे सचा यह है कि कंपनी ने कुछ नियम अवश्च ऐसे थे जिसको सकती होनी चाहिए थी उसमें ढिलाई थी जिसकी वज़े से सड़्यंत कारियों ने कंपनी संचालन के नर्वान करोड़ों रुपए के गव किये हैं और अब वो बिल्कुल नहीं चाहते इसलिए बहुत आसान है कि कि किसी थी एक वेक्ति को गुम्रा करो आर्थिक लेंदेन का आरूप प्रत्यारूप करो और यह बता दो कि लेंदेन हो रहा है ताकि अन्य जगह समझाता नहों और अधिक से अधिक लोग F.I.R. के आगे बढ़ें यही एक मात्य सच्चाई है किन्तु वो लाख मंसा कर लें जब डिस्टिब्यूटरों ने यह मन बना लिया है कि हम न्याले के मात्यम से इस कंपनी का पुना संचालन करवाएंगे और मनी न्याले हमारी प्रत्ना को सुनेगा यह हमारा विश्वास है तो यह अवर्षे होगा इसके लाख रोकने के प्रत्ने कर लें किन्तु यह रुकेगा नहीं यही मुझे कहना है इस से जादा इस प्रक्रण के संबंद में सफाई में कुछ नहीं कहना आपका यह अपना विश्वास है कि आप किस और क्या मानते हैं क्योंकि पैसा सबसे बड़ी कम इस बकति ने पैसे ले लिए तो सबसे ज़्यादा इ intrinsा तभी होती है कि इस विख्ति ने पैसा ले lिया प्रवाटा राशी के रूप में 500 रुपए वो भी चेक से मागा गया है जिसका बकादे रिकार्ड होगा जिस व्यक्ति ने दिया उसके खाते में उसकी इंट्री होगी और मेरे खाते में भी इंट्री होगी क्योंकि ये भुकतान ही मात्र चेक से लिया गया था यहां कोई हैसास होगा कितना बैख हो सकता है और कितना कलेक्शन मैंने किया यह जितने लोग भी हैं वो जानते हैं इसलिए मैंने कभी वह संख्या को सारजनिक नहीं किया जो वास्तिविक मेरे पास है आप वरतमान समय में मैं चुकी सुप्रीम कोर्ड मूव कर रहा हूं यह लोगों क के साथ और रिलीज करने के लिए कंपनी के संचालन के प्रती अग्रसर होगा जिससे रादेशाम जी भी बाहर आएंगे ऐसा प्रोसेस नहों हो पाए इसको रोकने के लिए यथा संभव मेरे उपर यह लांचन लगाया जा रहा है तो लगाने दीजे महुत है फिर भी मैं र प्रक्टरण से कोई लेना देना नहीं है वह सिर्फ स्वैम की महत्त कांचाओं की पूर्ती के लिए है अतर मेरा मानना यह है कि इस कमिटी को भंग करना चाहिए मेरा आग्रह भी कंपनी के उन कार्यकरताओं से है जो पिछले 16-17 पैने से निरंतर लगे गुए है कि प्याकर करा जाए ताकि आपसी मनमूटाओ ना के बराबर हो केवल और केवल एक धे हो कि जो कारवाही लीगल तरीके से नालिक तरीके से आगे करनी है हो की जा सके इसलिए मेरे द्वारा सभी गुर्पों से लेफ्ट ओने के उपरांद अपने इस गुर्प को एड्मिन मोर्ड में क ऐसे ही कोई विशेश कारवाही जो की नीमच केस से संबंदित है या तीन मामलों से संबंदित प्रथम भुकतान दूसरा रादेश्याम जी की रहाई वा कंपनी को एवं संपूर्ण प्रकर्ण जो संधारित हैं को समाप्त के संबंद में यदि कोई अच्छी निउस आती है तो उसे साब जनी करने के लिए पताया जा सके इसलिए ये ग्रूप संधारित है इसे एड्मिन मोड में रखा हूँ अभी इसे पुना उपन कर दूँगा किन्तु आप सबसे अग्रह करूँगा कोई भी अनावश्यक के संदेश ना डाले यदि डालेंगे तो मजबूरन ग्रूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपरूपर अनकी अपडूपरूच करवाने के संदेश ना डाले या और प्रकवान हूए किसी से पैसे नहीं लिये हुएं वो एक सच्च और अच्छे इंसान है अभी व आगे लोगों का पैसा रीफंड करवाने के लिए सूप्रीम कोर्ट में भी अपनी गुहार लगाएंगे जिससे की सबसे पहले लोगों का निवेशकों का पैसा उन पर जा पाए दूसरा रादे वीडियो को देखяти गा कि अजेशिवास्तुजी को ले करके क्या अपडेट्स क्या रूमर्स मारकेट में चल रहे हैं होपवा आपको वीडियो पसंद आही होगी अगर पसंद है हो तो लाइक जरूर कीजिएगा चैनल को सबस्क्राइब जरूर कीजिएगा नए हैं तो मैक लिटर मेकर के परिवार के हर किसी दिस्ट्रीबूटर के चेहरे पे खुशी आए, क्योंकि खुशी अगर आएगी तो अंदर से मन हलका होगा, राइट, मन हलका होगा तो वो आदमी और काम में भी अपना मन लगा पाएगा, तो खुशी spread out करें ना कि negativity और politics कभी भी ना करें, एक जुठोक होने का समय है यह अलग होने का समय नहीं है तो गाइस आज की वीडियो को मैं यहीं पे ओवर कर रहा हूँ थैंक यू सो वेरी मच आलव यू अल गाइस जाहिन जाभारत वन दे मात्रम झालव यू समय होने का समय होने का समय है थीजियो शाने का समय होने का समय हूह होने का समय है